नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा जबरदस्त उपाय बताने वाले हैं जिसके लिए ना तो आपको कोई कष्ट उठाना है, ना ही आपको कोई तंत्र मंत्र या फिर कोई क्रिया करनी है। बस आपको साधारण सा एक उपाय करना है और इसे करने से तरक्की हमेशा ही आपके आसपास रहेगी, हमेशा एक अदृश्य शक्ति आपका साथ देती रहेगी। दोस्तों, यह उपाय ऐसा साधारण सा उपाय है जिसे कोई भी पुरुष कर सकता है, कोई भी महिला भी कर सकती है, यहां तक कि यदि चाहे तो कोई बच्चा भी कर सकता है। दोस्तों, इस उपाय को करते ही आप देखेंगे कि आपके घर में धन, लक्ष्मी और पैसे रुपये हमेशा ही आते रहेंगे। सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों, जो टोने टोटके आदि ऊपरी क्रियाएं आपके घर में भेजी गई होंगी वे भी स्वयं ही नष्ट हो जाएंगी। जो भी बुरी चीजें हैं दोस्तों, वे सभी आपका घर छोड़कर चली जाएंगी। आपके घर में सुख और समृद्धि का वास हो जाएगा दोस्तों। घर के सभी सदस्यों में प्रेम भाव बढ़ जाएगा दोस्तों। और सबसे महत्वपूर्ण बात तो यह है दोस्तों, आपको ऐसा अनुभव होगा कि जैसे एक अदृश्य शक्ति सदैव ही आपके आसपास है, आपकी मदद कर रही है और आपको हमेशा सफलता दिला रही है घर में, जिसकी वजह से सुख, समृद्धि और शांति का अनुभव आप हमेशा ही करेंगे। जिन लोगों ने भी यह उपाय किया है उनके अनुभव से वे कहते हैं कि जब भी इस उपाय को कर लेते हैं तो उसके बाद जब भी जीवन में कोई समस्या आने लगती है तो उसका उपाय सपने में ही दिखाई देने लगता है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है जब भी किसी अलग-अलग योनि के व्यक्तियों की मृत्यु होती है तो उन्हें किसी न किसी और पेड़ पौधे आदि की योनि भी प्राप्त हो जाती है। यानी कि जितने भी पेड़ पौधे इस दुनिया में आप देखते हैं वे कभी ना कभी किसी न किसी योनि में जन्म लिए हुए होते हैं, जिनका अब पुनर्जन्म पेड़ पौधे के रूप में हो चुका है। इसीलिए दोस्तों, जब भी आप किसी भी पेड़ पौधे को कुछ देते हैं तो वे भी बदले में आपको कुछ देता है। जिस प्रकार से कहा जाता है कि तुलसी को प्रतिदिन जल चढ़ाना चाहिए, इससे घर में सुख, शांति और समृद्धि बनी रहती है। क्योंकि दोस्तों, जब आप तुलसी को कुछ देते हैं तो तुलसी भी बदले में आपको कुछ देती है। इसीलिए दोस्तों, आपको इस उपाय के लिए बहुत ही साधारण सा एक कार्य करना है। आपको केवल अपने घर के आसपास कोई बड़ा सा पेड़ ढूंढ लेना है, जैसे कि नीम का, पीपल का, बरगद का, ऐसा ही कोई पेड़ देखना है। लेकिन ध्यान रहे कि आप आम का पेड़ नहीं चूज करेंगे। आप आम के पेड़ को पसंद ना करें इस क्रिया करने के लिए, क्योंकि दोस्तों माना जाता है कि आम के पेड़ पर भूत प्रेतों का वास होता है। इसी प्रकार से जामुन के पेड़ के पास भी आप इस उपाय को ना करें, क्योंकि माना जाता है कि जामुन के पेड़ पर चुड़ैल का वास होता है।
दोस्तों, इस क्रिया के लिए आप अपने घर के आसपास ही कोई अच्छे पेड़ को ढूंढ लीजिए और बड़े से पेड़ को जो समृद्ध हो, टिका हुआ हो, पुराने समय से हो, जो बहुत पुराना हो, उस पेड़ के पास जाकर के कुछ दिन अगर आप कच्चा दूध डालते हैं, कुछ दिन का मतलब है जिस वार को भी आप पहली बार इस दूध को डाल रहे हैं, अगली हफ़्ते भी आप उसी वार को, जैसे सोमवार को डाल रहे हैं तो अगली बार भी आप सोमवार को डालेंगे, या फिर आप लगातार भी डाल सकते हैं। जितना ज़्यादा आप उस पेड़ को कच्चे दूध से सींचेंगे, उतनी जल्दी ये क्रिया आपकी सिद्ध हो जाएगी। साथ ही आपको दो अगरबत्ती भी वहाँ पर आपको लगा देनी है। यह क्रिया आपको जिस भी दिन करना हो उस दिन की शाम को करना है। जी हाँ दोस्तों, शाम का मतलब है जब सूर्य अस्त हो गया हो, यानी कि सूर्य आपको आसमान में नज़र नहीं आ रहा, लेकिन सूर्य की रोशनी अभी भी है, तो ऐसे समय को आपको चूज़ करना है। यानी कि अगर आप देखेंगे तो सर्दियों गर्मियों में सात, साढ़े सात या आठ बजे तक का समय जो होता है, आप देखें उस समय पर आपको सूर्य तो अस्त यानी सूर्य नज़र नहीं आएगा, या फिर बहुत ही छोटा सा हल्का सा नज़र आएगा, लाल लाल रंग का, और सूरज की रोशनी आसमान में होगी, उजाला होगा। तो ऐसे समय पर आपको उस बड़े वाले पेड़ के पास जाना है और थोड़ा सा कच्चा दूध डाल देना है और दो अगरबत्ती वहाँ पर जलाकर आपको अपने घर वापस आ जाना है। जितने भी दोस्तों सात्विक पेड़ होते हैं, इसमें सात्विक तृप्त आत्माएँ होती हैं, जिसकी वजह से एक अदृश्य शक्ति सदैव ही आपके आसपास रहती है और आपके हर कार्य में आपको सफलता दिलाती ही है। कोई भी समस्या यदि आती भी है तो आपको उसका उपाय स्वयं ही आपको आपकी शक्ति के द्वारा आपको अपने सपनों में नज़र आने लगता है। ये एक शक्ति आपको प्राप्त हो जाती है और आपके जीवन के जितने भी कार्य हैं आप उसमें सफलता प्राप्त कर लेते हैं और धन धान्य का तो ढेर ही लग जाता है। क्योंकि दोस्तों ये शक्ति इतनी ताकतवर होती है कि जो अभी आप इससे मांगते हैं वह आपको मिल जाता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में जाता धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी।